अब हम स्टार्ट करते हैं example number four. First three examples हमने डिस्कस कर ली। एग्जाम्पल नंबर फोर में देखिए क्या करना है। Let us now consider the following frequency distribution table which gives the weights of 38 students of a class. यानी कि हमारे पास फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल गिवन है, उसमें से 38 स्टूडेंट्स हैं जिनका वेट गिवन है इस डाटा में, ठीक है। इसको, इस डाटा को हम एनालिसिस कर रहे हैं। ये टेबल तो उन्होंने डाटा तो रिप्रेजेंट कर दिया, हम-, हमको दिखा दिया, ठीक है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, नाइन स्टूडेंट्स ऐसे हैं क्लास में जिनका वेट thirty one to thirty five के इन बिटवीन है। फाइव स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका weight thirty six to four, four zero forty है, means thirty six point one, thirty six point two, three, four, five, thirty six point nine भी यहाँ एग्जिस्ट करेगा। थर्टी सिक्स के बाद thirty seven, thirty seven point one, या इसी वाली क्लास इंटरवल यानी कि सेकंड क्लास इंटरवल में एग्जिस्ट करेगा। ये तो उन्होंने टेबल में डाटा शो आउट कर दिया, बट उनको अब क्या प्रॉब्लम आई इस क्वेश्चन में? Now if we two new students, problem आई कि दो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका वेट thirty five point five K G and four zero forty point five K G exist कर रहा है। अब उन दो स्टूडेंट्स को कौन सी क्लास में एडमिट किया जाए, क्लास मतलब इनमें से कौन सी क्लास इंटरवल्स में हम यहाँ पे उस स्टूडेंट्स के नेम मेंशन करें, यानी कि नाइन स्टूडेंट्स या दस हो जाएं या फाइव या सिक्स, कहाँ पे। अगर हम एनालिसिस करते हैं इस क्लास इंटरवल का, ना तो वो फिगर यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ना सेकंड में। यहाँ पे हमें इस क्लास इंटरवल को सेटिंग करनी होएगी इसमें कि मतलब कि सो that कि हम हर एक स्टूडेंट का चाहे उसका फ्रैक्शंस में डेसिमल्स में है वेट, वो उसको हम एग्जिस्ट कर सके। उसके लिए क्या वे आउट है इस क्लास इंटरवल्स को सेट करने के लिए? Then in which interval will we include them, we can't add them in in the ones ending with, ना तो कहते हैं हम यहाँ ऐड कर सकते हैं जो थर्टी फाइव की, not nor to the following ones, ना ही नेक्स्ट में। This is because there are gaps in between the, क्यों रीज़न क्या है, थर्टी फाइव और थर्टी सिक्स के इन बिटवीन गैप आ गया क्लास इंटरवल्स में। Upper between the upper and lower limits of two consecutive classes, consecutive होते हैं कॉन्टिन्यूस क्लासेस में, लगातार, ठीक है। देखिए thirty one, thirty one to thirty five, thirty six to forty, it means two class intervals में ये गैप है। इसी रीज़न के कारण हम इसको एडमिटेड नहीं कर सकते इन दो स्टूडेंट्स को। अब हम क्या करेंगे, इन क्लास इंटरवल्स की सेटिंग करेंगे। वेरी ईजीएस्ट वे है, हम हर टाइप का डाटा इंक्लूड करना चाहते हैं, उसके लिए हम क्या करेंगे, जो लोवेस्ट हर क्लास इंटरवल्स का, एवरी क्लास इंटरवल्स की जो लोवेस्ट क्लास इंटरवल है, ये सभी की लोवेस्ट क्लास इंटरवल्स होती है जो स्टार्टिंग वाली होती है, एंडिंग वाली जो होती है ये हाईएस्ट क्लास इंटरवल्स होती है। जो लोवेस्ट है, लोवेस्ट में हम पॉइंट फाइव लेस करेंगे, पॉइंट फाइव इसमें पॉइंट फाइव ऐड करेंगे। कैसे, यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से गिवन है। For this we find the different difference between the upper limit और क्लास, ठीक है जी। We then add half of this difference to each of the upper limits. सबसे पहले तो वो कह रहे हैं कि हम इसका क्या डिफरेंस ढूंढेंगे अपर लिमिट और लोअर लिमिट में से। जब डिफरेंस हमने फाइंड आउट कर लेते हैं उन दोनों का, फिर उसको हम क्या कर देंगे, ओवर टू से डिवाइड करके हमारे पास ज़ीरो पॉइंट फाइव। देखिए कैसे, thirty one to thirty five, कोई भी फर्स्ट केस में क्या लिया उन्होंने, कोई भी क्लास इंटर क्लासेस क्लास इंटरवल्स ले लेते हैं, thirty one to thirty five और थर्टी फर्स्ट और सेकंड क्लास इंटरवल्स ले, ले लिए हमने। लोअर लिमिट्स कौन सी है इनकी, thirty six minus forty, thirty six है इसमें लोअर लिमिट, थर्टी सिक्स वाले में तो थर्टी सिक्स ही होएगी ना। अपर लिमिट कौन सी है इसमें, थर्टी फाइव। अब इन दोनों का डिफरेंस लेना है, फिर से देखना ध्यान से, यहाँ पे आपने भी नंबरिंग कर लेनी है। दो क्लास इंटरवल्स को लेके सारी डिस्कशन एनालिसिस इंटरप्रिटेशन कर रही है यहीं से। दोनों क्लास इंटरवल्स में लोअर लिमिट कौन सी है, इसमें थर्टी सिक्स है और इसमें अपर लिमिट कौन सी है, थर्टी फाइव, ठीक है। ये इसकी अपर लिमिट है, इसकी ये इसकी लोअर लिमिट है, इसकी दोनों का डिफरेंस क्या है, वन अपॉन उसके डिफरेंस को वन अपॉन टू करके ज़ीरो पॉइंट फाइव, यानी कि जो ज़ीरो पॉइंट फाइव है उसका हम क्या करेंगे, थर्टी वन जो हमने फिगर लिया है थर्टी वन, इसको हम किस वे में point five, thirty one point five इसमें से लेस करेंगे, यानी कि थर्टी पॉइंट फाइव ये, ये हमारा लोएस्ट कैटेगरी रेडी हो चुकी है, ठीक है जी। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे फिर से वन और टू, क्योंकि ये वन के बारे में डिस्कशन चल रहा है, मतलब फर्स्ट क्लास इंटरवल और second class interval. So the new class interval formed from thirty one to thirty five is, अब देखना ध्यान से क्या न्यू बनी, न्यू क्लास, ये तो थी पुरानी वाली ओल्ड क्लास इंटरवल, ये अब हमने उसको ऐड और लेस इसमें जो लोअर क्लास लिमिट है उसमें लेस किया है, अपर क्लास लिमिट में हमने राजी यहाँ पे क्या किया है, ऐड किया है।
इसको लेस करके thirty three zero thirty point five new class interval start होगी बननी, हमारे पास फॉर्मेशन हो चुकी है उसकी, और अपर क्लास लिमिट में पॉइंट फाइव ऐड ऑन किया। अब हमारे पास ये वाली क्लास इंटरवल्स बनती जा रही है, ठीक है। बस यहाँ से हमने देखो एक या दो क्लास इंटरवल्स पे हमने अच्छे से एनालिसिस इंटरप्रिटेशन किया कि क्या फॉर्मेशन बन के आई है। अब हमें वेरी इजीली पता लग रहा है कि जस्ट कुछ भी नहीं करना होता, लोअर क्लास लिमिट में पॉइंट फाइव लेस करते हैं और अपर में पॉइंट फाइव ऐड करते जाते हैं। इसी वे में हम सारी क्लास इंटरवल्स अपनी मेंटेन करके चलेंगे। ये इतनी एक्सप्लेनेशन हर एक क्लास इंटरवल में नेसेसिटी नहीं है यहाँ पर देनी, बस जस्ट आप एक क्लास इंटरवल्स में दे, दे सकते हो, वो सफिशेंट है। अब हमारे पास न्यू, न्यू क्लास इंटरवल्स क्या बन गई, thirty five, thirty point five to thirty five point five first class interval. ऐसी बेटा ये सेकंड होगी जी, ये थर्ड देखिए forty point five to forty five point five. अब आप कोई भी डेटा फ्रैक्शंस में है उसको प्लस माइनस कहीं पे भी वो एग्जिस्ट करेगा। आप सोच के देखिए, सपोज आपका, आपके पास किसी स्टूडेंट का वेट है thirty five point four, it means वो यहाँ एग्जिस्ट करेगा इस वाले फिगर में, ठीक है। ऐसी कोई भी डाटा जो अब इन, इन्होंने ये टैबुलेशन फॉर्म में फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल की फॉर्म में डाटा गिवन था। यहाँ बेसिक प्रॉब्लम क्या आई थी कि दो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका डे-, जिनका वेट thirty five point five and forty point five K G था, वो एग्जिस्ट नहीं कर रहे थे। वो उनको हमने देखना था कि, कि वो दो स्टूडेंट्स को कौन सी क्लास इंटरवल्स में ऐड किया जाए। अब हम, अब हम उनको दोनों स्टूडेंट्स को ऐड करके हमारा न्यू फ्रिक्वेंसी टेबल हमने बना दिया है। जो उनकी प्रॉब्लम थी वो भी ऐड ऑन करके हमारे पास क्या डाटा गिवन आया। अब देखिए यहाँ फर्स्ट में नाइन था, लास्ट में भी नाइन था, थर्टी वन, थर्टी वन से लेकर थर्टी फाइव, नाइन स्टूडेंट्स थे। हमारी प्रॉब्लम थी thirty five point five, thirty five point five हमेशा याद रखना थर्टी फाइव। अब आप, अब हम देखेंगे डेटा ऑब्जर्व करते हैं फिर से, किसी स्टूडेंट का वेट थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है। अब थोड़ी सी प्रॉब्लम एक फिर अराइज होती है यहाँ पे। अब आप कहोगे कि उस स्टूडेंट को हम इस कैटेगरी में एग्जिस्ट करें या इसमें ऐड ऑन करें, अब कौन सी में, ऑलवेज याद रखना है ये एक्सक्लूसिव सीरीज बनती है हमारी। एक्सक्लूसिव का मतलब एक्सक्लूड करके चलता है वो ये वाली फिगर को, इसको यहाँ इंक्लूड नहीं करना, इस वाली जिसका वेट थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है वो वाले स्टूडेंट्स को हम नेक्स्ट ठीक है, सक्सीडिंग, सक्सीडिंग क्लास इंटरवल्स में ऐड करेंगे, ऑलवेज याद रखना। सपोज ऑफ दैट किसी स्टूडेंट का वेट 55.5 है, तो हमने क्या करना है, उस स्टूडेंट का नेम, उसका यहाँ पे उसकी नंबरिंग ऐड नहीं करनी, उस स्टूडेंट को हम यहाँ एग्जिस्ट करवाएँगे, ठीक है। 55 इसको बोला जाता है excluding time series class intervals, exclusive series, ठीक है। एक्सक्लूसिव का मीनिंग यही है, यहाँ पे डाटा कौन सा एग्जिस्ट करेगा, 30.5 से लेकर 35.4 वाले स्टूडेंट्स यहाँ एग्जिस्ट करेंगे। कोई भी रैंडमली फिर से पिकअप करते हैं कोई भी डाटा, मान लो यहाँ से देखिए यहाँ कौन से स्टूडेंट, स्टूडेंट्स एग्जिस्ट करेंगे, जिस, जिनका वेट क्लास में 65.5 से लेकर 70.4 है वो स्टूडेंट्स यहाँ आएँगे। जिनका वेट 70.5 से लेकर 75.4 है उनको यहाँ पे एग्जिस्ट करेंगे, हमेशा याद रखना, ठीक है बेटा। इनको बोलते हैं एक्सक्लूडिंग टाइम सीरीज। तो जो अब 40 स्टूडेंट्स थे यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से बेटा इनको पूरा एनालिसिस करो इस क्वेश्चन को, बहुत अच्छे से थॉरोली गिवन है। यहाँ पे 38, बिकॉज ऑफ दैट आपका ये नाइन्थ क्लास एट्थ क्लास से Statistics स्टार्ट हो जाता है, जो कि इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है एट्थ क्लास में। Eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth तक ये कॉन्टीन्यूसली नेक्स्ट नेक्स्ट आपको फिर से ये सारा कुछ mean, median, mode, frequency tables, diagrams, ये सब कुछ फिर से रिपीटेडली आप करते जाओगे। So this is the reason कि आप अगर आप यहीं पे नाइन्थ क्लास में थॉरोली कर लोगे, टेंथ में आपको बोर्ड में अच्छे स्कोरिंग आने के चांसेस होते हैं कि अच्छ-, बच्चे को कंसेप्ट क्लियर हो जाता है तब तक, ठीक है जी। देखिए 32 स्टूडेंट्स हैं, उनकी प्रॉब्लम क्या आई थी यहाँ क्वेश्चन में, 38 स्टूडेंट्स से दो क्ला-, दो स्टूडेंट्स ऐसे थे, 2 स्टूडेंट्स उनको एग्जिस्ट नहीं हो रहे थे, प्रॉब्लम थी उनके लिए। तो वो कह रहे थे कि हम इसके लिए क्या सोल्यूशन सॉर्ट आउट करें। फिर हमने यहाँ पे, ठीक है जी, डिस्कशन किया कि हम उसको क्या करते हैं, मिड वैल्यूज़, उसकी मिड वैल्यू नहीं सॉरी, जो ये क्लास इंटरवल्स हैं इनकी सेटिंग करते हैं, सो that कि इन फिगर्स को भी, इन वेट्स को भी, जो ये जिन जो दो स्टूडेंट्स का वेट है उसको भी यहाँ ऐड ऑन करते हैं। 38 स्टूडेंट्स थे यहाँ पे, thirty four zero forty point five, ठीक है, ये वाला स्टूडेंट देखिए अब कहाँ एग्जिस्ट करेगा, 40.5 स्टूडेंट, ठीक है, यहाँ नहीं करेगा 6 में, या वो यहाँ करेगा 15 में, याद रखना, ठीक है। दिस इज द रीज़न कि यहाँ 15 स्टूडेंट्स थे, यहाँ 14 थे, नेक्स्ट में 15 हो गए, और यहाँ पे 5 थे, यहाँ पे 6 स्टूडेंट्स, 1 1 स्टूडेंट्स यहाँ पे एडअप कर दिया, 40 हो गए। बस दिस इज़ द रीज़न कि हमारा ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया। बेटा अब हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज का 14.2 का question number first, very easy very simple. The blood groups of, हमेशा हाथ में पेंसिल लेके रीड करना है और साथ में जैसे जैसे क्वेश्चंस रीड करते जाते हो वहाँ से जो क्वांटिफाइड डाटा है, क्वांटी क्वांटिटेटिव डाटा है, जो वैल्यूएबल डाटा है, उसको जैसे ब्लड ग्रुप किस किसका डाटा गिवन है, ब्लड ग्रुप्स का डाटा गिवन है, अंडरलाइन करते जाना है। How many number of students are given, thirty students, underline कर देना है। ये हमारे लिए ज़्यादा यूज मतलब यूजफुल नहीं है, छोड़ दो। कौन से ग्रुप्स गिवन है, यहाँ से फिर से ऑब्जर्व करो डाटा को, टोटल कितने ग्रुप्स यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं, ए ओ ए बी ओ, ठीक है। रिपीट, अब फिर से देखिए टोटल में ए बी, यानी कि फोर ग्रुप्स एग्जिस्ट कर रहे हैं इस डाटा में। नंबर एक काम, नंबर सेकंड, नंबर थर्ड, अब क्वेश्चन में पूछा का क्या गया, ठीक है जी। हमेशा याद रखना बेटा, जो क्वेश्चन में उन्होंने जो कुछ कह रहा है कि सिर्फ हमने उसी के अकॉर्डिंग अपना आंसर आउट करना है, एक्स्ट्रा आंसर देने के कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे, ये बात याद रखना। उसी को फिर से अच्छे से रीड करते हुए पेंसिल से साथ ही साथ, ठीक है जी, ध्यान से देखना। Represent this data, represent this data in the form of, ये थर्ड बात हमारे पास क्या है कि हमने एक फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन अब क्या पुटअप कर रहा है, ये आप सारा कुछ फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल के थ्रू बना लेंगे, हम रिप्रेजेंट कर देंगे डाटा। क्वेश्चन क्या करना है, रिप्रेजेंट करने के बाद अब, अब हम डाटा का एनालिसिस कैसे क्या करना है, उनको आंसर क्या देना है, which is the most common and which is the rarest blood groups among the. ये पूरे पूरे डाटा को बनाने के बाद थ्री जीरो थर्टी स्टूडेंट्स का ब्लड ग्रुप गिवन है कि कौन से स्टूडेंट का ब्लड ग्रुप ए है, कौन से का बी है, ओ है या फिर ए बी ग्रुप है। अब आपको जैसे कि हमने अपनी सराउंडिंग में सुनते हैं कि जो कौन सा ग्रुप जो सबसे ज़्यादा बार एग्जिस्ट करता है, यहाँ पे अब, अब हम इस डाटा को टैली बार्स के थ्रू बनाते हैं। देखो ए वेरी इजी सा वे है, कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपने एक ना माइंड में मेकअप लेके चलना, मतलब कि माइंड मेंटालिटी बना के चलने की हमने कैसे करना है, टाइम सेव कंज्यूम करके कि जल्दी से जल्दी टाइम कंज्यूम नहीं करना, टाइम सेव करके चलना है कि जल्दी से हो जाए। सबसे पहले देखिए ए, ए कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, फटाफट से हम ए यहाँ पे अपनी एक टैली लगा देंगे, ठीक है, एक टैली, इसे बोलते हैं वन टैली लगा देनी। फिर बी, बी में टैली लगा दी, फिर ओ में, फिर, फिर ओ में है, फिर ए में, ए बी की एक टैली है, फिर से ओ में लगानी है, ठीक है जी, ओ में लगानी है, फिर से ए में लगानी है, फिर से ए में लगानी है। इसी वे में हम यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, जस्ट हमने यहाँ से ए बी जहाँ पे भी स्टार्टिंग से, ठीक है, लेफ्ट टू राइट या फिर टॉप टू बॉटम सी यहाँ डाटा उठाते जाना और उनके आगे टैली, एक एक टैली लगाते जाना है। अगर फोर की ग्रुपिंग हो जाती है फिफ्थ नंबर वाली टैलिंग से, उसको फोर एंड क्रॉस मेथड बोला जाता है। फोर एंड क्रॉस ऐसे कटिंग कर देनी है, ठीक है। ऐसे कटिंग करने का मतलब ये भी नंबर एग्जिस्ट कर रहा है। नेक्स्ट सो दैट कि इसमें हमें क्या रहता है कि काउंटिंग करनी इजी रहती है कि ये एक यूनिवर्सल एक स्टैंडर्ड मेंटेन किया हुआ है टैली बार्स को डिपिक्ट करने के लिए कि फोर क्रॉस यानी कि फाइव का एक ग्रुप बन गया, ठीक है। इसी वे में हम टैली मार्क्स लगाएँगे। उसके बाद हमने टोटल कितने four five six seven eight nine, यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यानी कि हमारे पास नाइन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ब्लड ग्रुप क्या है, ए है। Six students, number of students मतलब फ्रिक्वेंसी एफ, यहाँ पे एफ गिवन है, ठीक है, एफ हमने लिखा है। सिक्स स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ब्लड ग्रुप बी है। आप वैसे भी अपने डेली देखो Statistics और डाटा क्या है, हम डेली लाइफ में मॉर्निंग से इवनिंग तक न्यूमेरिकल सब चीज़ें, सब चीज़ न्यूमेरिकल फॉर्म्स में हम सराउंडिंग में हमेशा नोट करते आए हैं। आपने ये भी देखा होगा कि जो ज़ीरो ग्रुप है वो स-, मतलब बहुत ज़्यादा कॉमनली एग्जिस्ट करता है, जो ज़ीरो ब्लड ग्रुप है, ठीक है। ये भी देखिए रियल में, रियल फैक्ट भी यहाँ पे यही शो कर रहा है। उन्होंने क्वेश्चन भी क्या पूछा है, which is the most common and which is the rarest. पहले हम विच इज़ द, इनको हमेशा जो लॉन्ग क्वेश्चन पूछे ना उनको दो पार्ट्स में आराम से इजीली उनको बाइफर्केट करके पहले फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर बहुत प्यार से देखना कि क्या आएगा, which is the most commonly. Most commonly का मतलब कि वो ब्लड ग्रुप कौन सा है जो सबसे ज़्यादा बार एग्जिस्ट करे, यानी कि ट्वेल्व स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ब्लड ग्रुप ओ है। तो हम आंसर में क्या लिखेंगे, which is the most common blood group, यानी कि मैक्सिमम टाइम्स ज़ीरो। अब सेकंड क्वेश्चन उन्होंने क्या पूछा, which is the rarest, which is the rarest blood group among these student. Rarest कौन सा ब्लड ग्रुप है जो सबसे कम एग्जिस्ट करता है, बहुत कम लोगों का होता है, बहुत बहुत कम पर्सन्स का ब्लड ग्रुप कौन सा होता है, बहुत कम का ए बी, ठीक है। रियल में भी आपने कितना देखा कि जब कई बार इमरजेंसी होती है, हमारे फ्रेंड सर्कल से फ़ोन आता है कि किसी का ए बी ब्लड ग्रुप है, जल्दी इमरजेंसी में चाहिए, ठीक है, क्योंकि एक ब्लड ही ऐसा है कि क्रिएशन नहीं होती बट ह्यूमन ट्रांसफ़र हो जाता है, ठीक है। ह्यूमन बींग्स की बॉडी में ही जो ब्लड, ब्लड ब्लड है वो वहीं पे बनता है, ठीक है। इसकी फॉर्मेशन नहीं होती, ना ही हम इसको परचेज कर सकते हैं कहीं से भी। So this is the reason कि हम कहते हैं कि ब्लड डोनेट करना चाहिए हमें। ए बी सबसे क्या है, कम टाइम्स एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। Which is the rarest blood group among this students, only A B group ऐसा ग्रुप है जो सबसे कम टाइम्स एग्जिस्ट करता है।
इसी के नीचे राजे छोटा से टैली बार्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। वन मार्क्स में या वेरी स्मॉल क्वेश्चंस में कई बार पूछ लिया जाता है कि what do you mean by tally bars. Making a group of tally bars five, हमेशा याद रखना फाइव का ग्रुपिंग बनता है। इसको और क्या बोला जाता है, four and cross method. Four यानी कि फोर बार्स गई, फिर उसको हमने डायगनली क्रॉस कर दिया टॉप टू बॉटम, ठीक है। डायगनली भी लेफ्ट टू राइट आप इस वे में क्रॉस करोगे इसको, ये नहीं जो जैसा दिल करा, नहीं, this is the wrong way कि जैसा दिल करा क्रॉस करोगे ऐसे नहीं। और सेकंड बात ये बतानी थी बेटा, जब आप इसकी टैलीज मेंटेन करनी स्टार्ट करोगे ना, आप भी अपनी बुक को फॉलो करते हुए इसी वे में टैलीज मेंटेन करोगे, ठीक है जी, जैसे इन्होंने बनाई गया देखो ऐसे, ये नहीं कि इसको सेंट्रलाइज्ड कर दोगे, नहीं सेंट्रलाइज नहीं करना, इसको लेफ्ट अलाइन करके चलना है आपने। लेफ्ट अलाइन से बहुत अच्छे से रीडेबल फॉर्म में एकदम प्रेजेंटेशन बहुत नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। इसी वे में आप, अ, ये टैली बार्स मेंटेन करके चलोगे अपनी बुक में, उसको सेंट्रलाइज्ड नहीं निकाल लोगे, ठीक है, कि ये टैली बार्स है इसको सेंटर अलाइन कर दे फिर इसको सेंटर नहीं, वो देखने में एकदम बहुत अच्छे से रीडेबल फॉर्म में नहीं होती, ठीक है। तो लेफ्ट टू राइट इसी वे में अरेंज करोगे। इसी के साथ ही बेटा आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब हम चलते हैं जी सेकंड क्वेश्चन की ओर। Second question is very also very important और वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Second is also, second question में देखिए क्या, पहले आपने जो क्वेश्चन होता है उसको टू थ्री टाइम्स बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करना है, क्योंकि इस क्वेश्चंस को रीड करते करते ही हमारा सेवेंटी एट्टी परसेंट आंसर्स हमारे माइंड पे आने लग जाता है कि इसका आंसर ये है। ध्यान से डाटा रीड करते हैं। The, uh, the distance in kilometers of 40 engineers from their residence to their place of work were found. कहते चालीस इंजीनियर्स ऐसे हैं उनका जो रेजिडेंस है वर्क और वर्किंग प्लेस यानी कि जहाँ वो काम करते हैं उनका डिस्टेंस नीचे, नीचे ये डाटा में गिवन है, फोर जीरो फोर्टी इंजीनियर्स हैं, ठीक है जी, जैसे फाइव नाइनटीन थ्री, ठीक है, ये लेफ्ट टू राइट या टॉप टू। अब हमने इस डाटे में से फीचर्स क्या, उन्होंने क्वेश्चन क्या राइज करा और इसको किस वे में हमने शो करना है। सबसे पहले तो उन्होंने यहाँ पे लिखा है, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में तो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल था, यहाँ ग्रुपिंग का कोई सीन नहीं था, ना ही क्लास इंटरवल्स बनानी थी। इसमें उन्होंने कहा construct a grouped frequency distribution table. Grouping जहाँ पे भी ग्रुपिंग हम मेंटेन करके चलते हैं वहाँ पे हमारा क्वेश्चन बहुत अच्छे से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि क्लास इंटरवल्स बनेगी। सबसे पहले तो माइंड में यही सोच के चलना है। ग्रुपिंग मीन्स सबसे लोएस्ट और सबसे हाईएस्ट डाटा यहाँ से उठा लीजिए, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी क्लास इंटरवल्स सेट करेंगे। Group frequency distribution table with class size is five, very easy. हम, उन्होंने हमें खुद ही क्लास का साइज बता दिया। क्यों फाइव बताया? क्योंकि ध्यान से देखना जो डाटा में ना, किसी भी डाटा में डिफ्रेंशिएट बहुत कम है बेसिकली। वो क्लास इंटरवल, क्लास का साइज टेन भी बोल सकता था, जैसे थ्री और फाइव कितना कम डिफरेंस है।
यही रीज़न है कि उन्होंने बहुत स्मॉलेस्ट क्लास बोली है। फाइव भी बोल सकता है वो, फोर थ्री कोई भी, मतलब क्लासेस जो क्लास साइज है कुछ भी हो सकता है, हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट वो डिफरेंस ही बहुत कम है आपस में जो फिगर्स है, इसलिए उन्होंने स्मॉलेस्ट सी क्लास बोल लिखी है यहाँ पे। पहली बात तो क्लास इंटरवल्स बनेंगी, दूसरी बात उनका जो विड्थ है वो फाइव रखेंगे जी हम। फॉर द डाटा गिवन अब taking the first interval, starting भी बता दी उन्होंने कहाँ से करनी है, वेरी इजी, ज़ीरो टू फाइव अपने आप ही सब कुछ बता दिया, हमने कुछ भी नहीं करना। देखो ज़ीरो टू फाइव क्योंकि उनका जो लोएस्ट डाटा है थ्री है, थ्री से और भी है कुछ, थ्री, ठीक है, थ्री जो डाटा गिवन है लोएस्ट फिगर गिवन है थ्री। यहाँ से स्टार्ट करेंगे। नॉट इंक्लूडेड, यानी कि अभी अभी हमने लास्ट डिस्कस करा था फोर्थ नंबर एग्जाम्पल में, ये जो सीरीज़ हम मेंटेन करते हैं एक्सक्लूसिव सीरीज़ कहलाती है। एक्सक्लूसिव का अगर वो देखो यहाँ पे ये ना भी मेंशन करते क्वेश्चन में तो अंडरस्टूड था कि फाइव को हमने यहाँ नहीं लेना, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। Zero to five, five to ten. देखिए हम कैसे सॉर्ट आउट करेंगे इस क्वेश्चन को। आप भी जब भी आप नोट्स मेंटेन करोगे आप भी क्वेश्चंस को जस्ट हल्की सी इन्फॉर्मेशन लिख लेनी है क्वेश्चन के regarding. Question number the distance in kilometres of forty engineers, triple times dots लगा के छोड़ देना, कंप्लीट क्वेश्चन को लिखने की जरूरत नहीं है। हमेशा बुक जरूर फॉलो करो क्योंकि बुक में बहुत अच्छे से एन सी ई आर टी की बुक्स में बहुत अच्छे से थोरोली सब कुछ गिवन है। तो बेटा हम कैसे क्लास इंटरवल्स मेंटेन करेंगे, देखो उन्होंने हमें सब कुछ तो गिवन दे दिया यहाँ पे, हमारे लिए बहुत इजी काम कर दिया। क्लास इंटरवल्स गिवन है ज़ीरो टू फाइव, उन्होंने खुद बोला कि ज़ीरो टू फाइव लेके चलनी है, डिफरेंस भी बोल दिया, नॉट इंक्लूडेड भी ग्रुप्ड बनानी है, ये भी ग्रुप्ड बना दिया। टैली मार्क्स, अब ये दो कॉलम्स हमने अपने अकॉर्डिंग मेंटेन करें हैं, ठीक है। कैसे क्यों करें हैं, क्योंकि उन्होंने क्या क्वेश्चन अराइज किया है, हमें पूछा है what may what main features do you observe from their tabular representation. देखो हम डाटा को टैबुलर फॉर्म में बनाने का पर्पज़ यही होता है कि उनसे कुछ ना कुछ रिजल्ट्स हम लिख सके, ठीक है, रिजल्ट्स फाइंड आउट कर सके। अब, अब हम इस डाटा को कैसे स्टार्टिंग से लिखते हैं, लेफ्ट टू राइट या फिर top to bottom. Five, five, three, देखिए फाइव कहाँ एग्जिस्ट करेगा, फाइव को इस, इस वाली क्लास इंटरवल में नहीं, फाइव टू टेन वाली में हम यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे फाइव, ये वाली क्लास इंटरवल को कैसे लिखेंगे बेटा, यहाँ पे इस वे में लिखेंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी हमारे पास, यहाँ पे कर लेते हैं इसको, यहाँ पे देखिए फाइव। नेक्स्ट है जी नाइनटीन, नाइनटीन देखिए कहाँ, नाइनटीन तो एकदम से क्लियर है, नाइनटीन तो यहीं पे ही एग्जिस्ट करेगी, ठीक है जी। ऐसे ही जी सेवन, सेवन कहाँ, सेवन यहाँ पे नहीं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेवन, इसको इस वे में लिखेंगे। नेक्स्ट है जी ट्वेल्व, ये रही ट्वेल्व, ठीक है जी। ट्वेल्व अपना, ट्वेल्व कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, ट्वेल्व बेटा यहाँ पे, यस हाँ जी, है ना, ठीक है, गुड। ट्वेल्व यहाँ पे। नेक्स्ट है जी थ्री, थ्री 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 अपना यहाँ पे थ्री एग्जिस्ट करेगा। बस आपने सभी क्वेश्चंस को ऐसे ही करना है। नेक्स्ट है टेन, अब ध्यान रखना है टेन, बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, टेन यहाँ नहीं आएगा, टेन यहाँ एग्जिस्ट करेगा टेन। नेक्स्ट है जी नाइन, नाइन तो नाइन तो यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा। नेक्स्ट है जी फोर्टीन, फोर्टीन भी यहाँ एग्जिस्ट करेगा। फिर से टेन, टेन यहाँ पे नहीं, यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, ठीक है जी, फोर्टीन। फिर, फिर नेक्स्ट क्या आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व कहाँ पे आना है, बस आपने अब देखो ट्वेल्व यहाँ आ रहा है, ट्वेल्व की यहाँ पे टैली नहीं लगाओगे, उसको आप इस वे में cross, four and cross method से ऐसे कर दोगे ट्वेल्व। नेक्स्ट है जी सेवन, सेवन अपना आना है यहाँ पे, सॉरी हाँ जी ठीक है, सेवन यहाँ आना है, टू अपना यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, सेवन टू ट्वेंटी, ट्वेंटी कहाँ एग्जिस्ट करेगा, ध्यान रखना ट्वेंटी यहाँ नहीं आएगा बेटा, ट्वेंटी आएगा ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव वाली क्लास इंटरवल में। हाँ जी स्टूडेंट्स, इसी वे से हम ये सारी टैली बार्स यहाँ से अपने डाटा को देखते हुए सीक्वेंस फॉलो करते हुए सारी के सारी मार्किंग कर, करते जाएँगे यहाँ पे। और उसके बाद फोर प्लस वन फाइव, उसके करस्पॉन्डिंग फाइव लिख देंगे डिजिट्स में, न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में। और फाइव टू टेन के करस्पॉन्डिंग कितने इंजीनियर्स हैं जो five to ten kilometre areas के अंडर से आते हैं, मतलब विद इन, विद इन नहीं कहेंगे, फाइव टू टेन किलोमीटर्स के एरियाज में, एरियाज में बोलेंगे इलेवन। विद इन हम बोल सकते हैं यानी कि zero to ten, within ten kilometres के एरियाज में आते हैं टोटल सिक्सटीन इंजीनियर्स, ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसे करते हुए हम अपनी ये नंबर ऑफ इंजीनियर्स यहाँ पे डिजिट्स की फॉर्म में, न्यूमेरिकल फॉर्म में बेटा ऐसे ही हम लिख लेंगे। टोटल फोर जीरो फोर्टी हमारे पास टोटल इंजीनियर्स थे। अब हमने क्वेश्चन का क्या आंसर लिखना है, what main features do you observe from this tabular representation. देखो फीचर्स क्या होते हैं, करैक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, इस डाटा को देख के हम क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, इसका जो आप आंसर्स वन टू थ्री जितने भी आंसर्स आप फाइंड आउट कर सकते हो। और ये नहीं कि सभी का आंसर सेम होगा, ठीक है, किसी में क्या विशेषताएं हैं, हर कोई अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपने एंगल से देख, देखता है, जजमेंट करता है। तो जो हमने यहाँ पे फीचर्स फाइंड आउट करी हैं, हमें जो लगा, ठीक है, जो आप, आप इसमें कुछ भी ऐड ऑन लेस ऑन कर सकते हो, इम्प्रूव कर सकते हो कि इस डाटा को देख के आप क्या फीचर्स, क्या इसमें से करैक्टरिस्टिक्स निकल गई इस डाटा को देखते हुए। हम इसका बेसिकली एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन करेंगे इस डाटा का। हमें यहाँ डाटा से कुछ गिवन हो रहा है, हो रहा है, कुछ सिमिलैरिटीज़ नज़र आ रही हैं। हम यहाँ पे राजा ये भी लिख सकते थे कि ज़ीरो टू फिफ्टीन यानी कि विद इन फिफ्टीन किलोमीटर्स के डिस्टेंस से टोटल कितने नंबर ऑफ इंजीनियर्स आते हैं, 22 प्लस 27, यानी कि 27 इंजीनियर्स विद इन 15 किलोमीटर्स के एरियाज में से आते हैं। वैसे भी लिख सकते थे, पर हमने यहाँ पे ये लिखा, ये भी सब कुछ ठीक होगा, कुछ भी लिख सकते हो, बस थोड़ा सा यहाँ से कि उसकी फीचर्स, जैसे कहते हैं ना किसी की विशेषताएँ बताइए कि इसमें क्या क्वालिटीज़ हैं, ठीक है, फीचर्स में अच्छाइयाँ बुराइयाँ सब मेंशन कर सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे हमने मैक्सिमम डिस्टेंस वाले इंजीनियर्स कवर करे हैं और मिनिमम वाले कवर करे हैं। देखो मैक्सिमम में क्या है, विद इन मतलब total forty, four zero forty engineers हैं, उनमें से 22 इंजीनियर्स तो ऐसे जो with in four, uh, with in 15 kilometres के एरियाज में, यानी कि 22 और 5 27 तो ऐसे हैं जो विद इन 15 किलोमीटर्स के एरियाज में से आते हैं, ठीक है। टोटल 13, अ, रह गए अकेले, और 2 इंजीनियर्स हमने ऐसे लिख दिए जो twenty two thirty, twenty two thirty kilometres के एरिया, यानी कि डिस्टेंस, इतना डिस्टेंस है उनके ऑफिस और रेजिडेंस का। सिर्फ ओनली 2 इंजीनियर्स ऐसे हैं जो ऐसे आते हैं, ठीक है। आप इसको कैसे भी लिख सकते हो, बस आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। मेन बेसिक बात ये है इन क्वेश्चंस में। इन क्वेश्चंस में क्या, जो भी क्वेश्चंस आप कुछ भी करते हो बेटा, we observe from the data maximum number of engineers 11 plus 11 यानी कि 22 are living within the distance of 15 kilometre. इसको ऐसे भी लिख सकते हो या कुछ और अपने वे में भी लिख सकते हो। बेसिकली हमने न्यूमेरिकल फिगर्स देखने हैं कि आपने ओके लिखी, आपको कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है जी। 5 टू 10 और 10 टू 15 की क्लास इंटरवल्स में से टोटल 22 इंजीनियर्स ऐसे हैं जो यहाँ से आते हैं, ठीक है, विद इन 15 किलोमीटर्स के एरियाज में से आते हैं। और अगेन हमने और एक दो फीचर्स क्या लिखी है, 2 3 4 आप जितनी भी लिख सकते हो। We observe that minimum number of engineers, यानी कि सिर्फ 2 इंजीनियर्स ऐसे हैं, ठीक है। थोड़ा सा डाटा में सिमिलैरिटी थी इसलिए लिख दिया, आप ये नहीं लिखना चाहते ये भी लिख सकते थे। Twenty two thirty five area, uh, within from that kilometres areas में 2 3 4, यानी कि 4 इंजीनियर्स ऐसे हैं जो twenty two thirty five kilometres के एरियाज में से, ठीक है, आते हैं, ये भी लिख सकते थे आप। और हमने यहाँ पे ये लिखा, ये भी ठीक है। Again we observe that minimum number of engineers only 2 are living within the distance of twenty two thirty kilometres areas, ठीक है। यानी कि इसमें कौन सी क्लास इंटरवल्स कवर अप होगी, class intervals 20 to 25 and 25 to, क्योंकि दोनों में से एक एक है, ठीक है, एक उस एरिया से आता है, एक, एक इंजीनियर उसमें से आता है। यहाँ इसी के साथ ही बेटा आपका ये क्वेश्चन नंबर सेकंड भी कंप्लीट हुआ। अब एक छोटा सा क्वेश्चन और जो एमसीक्यूज में या very short question question answers में कई बार पूछ लेते हैं। क्या है आपका ये question, very easy very simple.
What is exclusive series? जैसे कि हम बेटा पहले भी कर चुके हैं, वैसे एक्सक्लूसिव सीरीज क्या होती है एग्जाम्पल्स में करा था। Exclusive series is that series in which every class interval excludes items corresponding to, corresponding to its upper limit. For example 10 to 15, जैसे कि राजी यहाँ पे ना गिवन है, देखिए यहाँ पे वैसे तो उन्होंने क्वेश्चन में मेंशन कर दिया कि इसको इंक्लूड लेकर नहीं चलना, अगर वो यहाँ पे इंक्लूड नहीं करते, ठीक है, क्वेश्चन ये क्वेश्चन वाले इंक्लूड ना करते तो भी अंडरस्टूड था कि ये 5 इंक्लूड नहीं होता, इसी को ही एक्सक्लूसिव सीरीज का नेम दिया गया बेटा। यहाँ पे देखिए इसी को ही क्या बोलते हैं, एक्सक्लूसिव सीरीज, सॉरी ये देखिए exclusive series is that series class interval excludes items corresponding to its upper limit. For example हमने दो, दो तीन क्लास इंटरवल्स लिए हैं, उनमें से किसी को भी हम उसके ऊपर एनालिसिस कर देते हैं, 10 टू 15, 15 टू 20, 20 टू 25 सो ऑन। लोअर लिमिट क्या हुई इसमें, 10 टू 15 में 10 है और अपर लिमिट 15। इट मीन्स जो 15 कोई भी किसी का जो 15 की कैटेगरी में आता है उसको हम इस कैटेगरी में इंक्लूड नहीं करेंगे, यानी कि जो भी इंजीनियर 15 किलोमीटर्स के एरिया में आता है उस इंजीनियर्स को हम 10 टू 15 में इंक्लूड ना करके 15 टू 20 के एरियाज में इंक्लूड करेंगे। इसी के साथ ही आपका 14.2 एक्सरसाइज का Statistics का क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हुआ।